हाय फ्रेंड्स, मैं Mohit India telescope shop India binocular shop से आज एक नई वीडियो के साथ। आ, बहुत से beginners या फर्स्ट टाइमर्स टेलीस्कोप लेना चाहते हैं या एस्ट्रोनॉमी करना चाहते हैं तो उनके लिए कुछ बड़े बेसिक से सिंपल से टिप्स हैं जो मैंने सोचा मैं शेयर कर लूँ। हालांकि मैंने time to time different videos बनाए हुए हैं, तो आ, मैंने सोचा एक सिंपल सा वीडियो बना के सिंपल और बेसिक टिप्स एक बार कॉम्पैक्ट, कंसाइज और शॉर्ट तरीके से बताऊं। तो आ, सबसे पहली बात, क्या हमें टेलीस्कोप लेना चाहिए? मेरे हिसाब से टेलीस्कोप एक ऐसी एक्टिविटी है टेलीस्कोप लेना कि इसमें थोड़ी सी रिसर्च होनी चाहिए। तो उससे पहले क्या करना चाहिए? उससे पहले आ, हमें एस्ट्रोनॉमी में इंटरेस्ट है या नहीं, आ, उसके लिए हम बहुत चीज़ें कर सकते हैं, एस्ट्रोनॉमी परस्यू कर सकते हैं। बेसिक स्टेप ये है कि एक स्टार चार्ट लीजिए सिंपल, आजकल ऐप्स पे हैं या ऑनलाइन गूगल से डाउनलोड हो जाते हैं। अपने सिटी स्काई का स्टार चार्ट आप स्टडी कीजिए और उससे कॉन्स्टलेशन ढूंढिए। अगर आपके पास कोई भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, इक्विपमेंट नहीं है, जैसे बाइनोकुलर टेलीस्कोप, तो कोई घबराने की बात नहीं है। आप स्टार चार्ट स्टडी कीजिए, उससे आइडेंटिफाई कीजिए STARS, कॉन्स्टलेशन स्काई में। अगर आपका इंटरेस्ट बनता है तो फिर सोचिए टेलीस्कोप लेने का लेटर ऑन। अगर आपके पास घर में कोई बाइनोकुलर पड़ा है, कोई पुराना पीस पड़ा है बाइनोकुलर का जो आपके फादर या ग्रैंड पेरेंट यूज़ करते थे, आप उसको निकालिए, साफ़ कीजिए उसके लेंसेज किसी भी सॉफ्ट उससे आ, कपड़े से, चाहे वो बनियान हो, और उसको साफ़ कीजिए उसके लेंसेज को, उसको निकाल के स्टार चार्ट रेफ़र करके आप स्काई स्टडी कीजिए। बहुत से ऐप्स हैं जो आजकल मोबाइल पे एंड्रॉयड और एप्पल के स्टोर पे मिलते हैं। आ, कुछ फ्री हैं, एक आध कॉस्ट वाले भी हैं। Stellarium, star walk, Google sky map और सिंपल स्काई मैप, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल पे, और जहाँ कहीं पॉइंट करेंगे या जो चीज़ आप नेकेड आई से भी स्काई पे देख रहे हैं ये आपको बताते हैं। या आपने इनके सर्च बार में जाके अगर ANDROMEDA GALAXY या नेब्यूला कुछ ढूंढना है तो वो आप ढूंढ सकते हैं। जहाँ तक प्लैनेट्स की बात है, वो आपको एज ए स्टार ही नज़र आएंगे। ANDROMEDA GALAXY हिल स्टेशंस पे तो नज़र क्लियरली आ जाती है, नेकेड आई ऑब्जेक्ट है, लेकिन स्काई में बहुत डिम है तो टेलीस्कोप या बाइनोकुलर से नज़र आएगी। इसके अलावा अगर आपके पास बाइनोकुलर है या टेलीस्कोप से पहले बाइनोकुलर भी ख़रीदा जा सकता है। Ten by fifty, eight by forty, seven by thirty five, ये कुछ binoculars हैं जो काम करेंगे एस्ट्रोनॉमी का। मिनिमम सेवन बाई थर्टी फाइव होना चाहिए, जिसमें seven X power thirty five M M lens का साइज़। और अगर बड़े binoculars आप लेते हैं जैसे twelve by sixty, fifteen by seventy, ट्वेंटी बाई एटी या twenty five by hundred, twenty five by hundred में ट्वेंटी फाइव एक्स पावर और हंड्रेड एम एम लेंस का साइज़। उसमें ऐसे बड़े binoculars में जो एवरेज साइज़ से बड़े हैं, भारी होते हैं, आप इनको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको स्टैंड की ज़रूरत पड़ती है। आजकल कुछ बाइनोकुलर telescopes भी आ गए हैं जो काफ़ी बड़े होते हैं और उनके अंदर जो आई पीस होते हैं वो चेंजेबल होते हैं। आ, मतलब टेलीस्कोप के आई पीसेस डायरेक्टली उन बाइनोकुलर टेलीस्कोप पर लग जाते हैं और वो थोड़े महंगे होते हैं। आ, आ, उसके प्राइस के बारे में आप हमसे पता कर सकते हैं, कुछ लाखों में उनकी कीमत होती है। लेकिन एक सिंपल बाइनोकुलर ढाई हज़ार से चार हज़ार या पाँच हज़ार, उससे भी एस्ट्रोनॉमी शुरू की जा सकती है। सेकंड, डिसाइड करना बड़ा ज़रूरी है कि हमारा बजट क्या है। अगर दस हज़ार से नीचे का है तो उसमें सत्तर एम एम और रिफ्रैक्टर और सेवेंटी सिक्स एम एम रिफ्लेक्टर, दस से पंद्रह हज़ार तो एक सौ चौदह एम एम रिफ्लेक्टर ये न्यूटोनियन या अस्सी एम एम रिफ्रैक्टर, पंद्रह से पच्चीस हज़ार है तो नब्बे एम एम रिफ्रैक्टर या एक सौ बीस, एक सौ तीस या डेढ़ सौ एम एम में रिफ्लेक्टर, और अगर पच्चीस से पैंतीस हज़ार है तो नाइन्टी एम एम मक्सुटॉप। मक्सुटॉप का स्क्रीन काफ़ी portable होते हैं जैसे पिक्चर नंबर नाइन में है, या एक सौ दो एम एम का कोई रिफ्रैक्टर आप ले सकते हैं उस रेंज पे। अगर आपका बजट पैंतीस हज़ार से पचास हज़ार है तो दो सौ तीन एम एम या आठ इंच का एक रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप आ सकता है इक्वेटोरियल माउंट में, या एक डॉब्सोनियन टेलीस्कोप सिक्स इंच का आ सकता है। ये डिफरेंट telescopes क्या होते हैं ये मैंने जस्ट कल वीडियो रिलीज़ किया था, डिफरेंट टाइप्स और डिज़ाइंस ऑफ टेलीस्कोप, उस पर आप एक नज़र मार सकते हैं। ये डिफरेंट पिक्चर्स हैं नंबर के साथ, इनको आप स्लाइड नंबर वन से आइडेंटिफाई कर सकते हैं जिसमें बजट के बारे में दिया हुआ है, तो आपको पता लग जाएगा कि इस टाइप के टेलीस्कोप आपको उस बजट में मिलेंगे और ये सारे आपको हमारे पास से मिल जाएंगे। इसमें कुछ केस के साथ भी आते हैं कुछ टेलीस्कोप, वो भी मिल जाएंगे, या केस अलग से लिया जा सकता है। आगे चलें, आ, क्या चीज़ें हमें अवॉइड करनी चाहिए? आ, जैसे मैंने शुरू शुरू में बताया, टेलीस्कोप लेने से पहले आप स्काई में इंटरेस्ट दिखाइए, नाइट स्काई में binoculars के थ्रू या स्टार चार्ट्स के थ्रू। इसी तरह जब आपने मन बना लिया टेलीस्कोप लेने का तो कुछ चीज़ें हमें बिल्कुल अवॉइड करनी है। आ, एक चीज़ हमेशा याद रखिए, एस्ट्रोनॉमी में या बर्ड वॉचिंग में या binoculars में या telescopes में जितने आप पैसे डालते हैं उसी हिसाब से आपको रिटर्न वापस आएगा। अगर आप सेविंग्स ज़्यादा करेंगे, काफ़ी कम बजट है तो बाइनोकुलर पे जाइए, और अगर छः सात हज़ार या उससे ऊपर है तो तो टेलीस्कोप आप लीजिए। तो ई कॉमर्स साइट पे नाइन्टी एक्स टेलीस्कोप या ब्रास के टेलीस्कोप या मोबाइल फ़ोन पे लगने वाले छोटे टेलीस्कोप मैग्नीफायर्स, ये सारे यूज़लेस हैं एस्ट्रोनॉमी के लिए। इससे आपकी हॉबी में इंटरेस्ट हटेगा, घटेगा, ये आपको कहीं लेके नहीं जाएगा, इनको अवॉइड कीजिए। और फिर डिपेंड करेगा आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, जो स्लाइड नंबर पाँच पे मैंने लिखा है कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है। अगर आपने सिर्फ प्लैनेट्स देखने हैं तो एक साठ एम एम रिफ्रैक्टर या एक seventy six M M reflector telescope से शुरुआत कीजिए। अगर आपने डीप स्काई स्टडी करनी है, प्लानिटरी टेलीस्कोप ऑलरेडी है, तो six inch and above telescope आप लीजिए। और अगर आप एक ऑलराउंडर चाहते हैं और पंद्रह अठारह हज़ार का बजट है तो एक सौ तीस एम एम या एक सौ बीस एम एम रिफ्लेक्टर टेलीस्कोप से स्टार्ट कीजिए। अगर आप काफ़ी ट्रैवल करते हैं और पोर्टेबिलिटी का फैक्टर है तो एक मक्सुटॉप कासीग्रेन जो सेवन नंबर पे मैंने बताया 90 एम एम का, इसमें 90, 102, 127 एम एम के टेलीस्कोप काफ़ी शॉर्ट, पोर्टेबल, कम लेंथ के और हल्के होते हैं, ये आप ले सकते हैं, लेकिन ये थोड़े से एक्सपेंसिव होंगे और टेलीस्कोप डिज़ाइंस के मुकाबले। और अगर आपने घर में ही यूज़ करना टेलीस्कोप या एक ऑलरेडी आपके पास पोर्टेबल है तो आप बड़े डॉब्सोनियन या बड़े इक्वेटोरियल रिफ्लेक्टर या रिफ्रैक्टर ले सकते हैं। आगे चलें, टेलीस्कोप कहाँ से लेने चाहिए? टेलीस्कोप आ, मेरा मानना है कि आप घर के पास जो आपका शॉप है एनसीआर रीजन में आ, जैसे हम हैं, तो आप किसी एक्सपर्ट से लें तो ज़्यादा अच्छा है। ऑनलाइन में आपको telescopes मिल जाएंगे, लेकिन वो क्या आपकी रिक्वायरमेंट को सूट करते हैं या कैसे अपग्रेडेबल हैं या क्या क्या उसमें वीक पॉइंट है या क्या टेलीस्कोप का मॉडल होना चाहिए आपकी नीड के लिए, ये सारी चीज़ें आप ई कॉमर्स साइट से नहीं पता लगा पाएंगे। ई कॉमर्स साइट पे आ, कुछ आ, सही नॉलेजेबल ट्रेडर्स भी हैं और कुछ बिल्कुल इग्नोरेंट ट्रेडर्स हैं जो सिर्फ ट्रेडर हैं, जानते नहीं एस्ट्रोनॉमी के बारे में। और ई कॉमर्स इतना अच्छे तरीके से आपको गाइडेंस नहीं दे पाएगा जितना कि एक एक्सपर्ट या एक रिटेल शॉप वाला, जहां एक्चुअली आप जाके देख भी सकते हैं या पता कर सकते हैं फेस टू फेस जाके, क्योंकि अभी लॉकडाउन का पीरियड है तो मे बी लेटर ऑन, लेकिन मेरे हिसाब से आप किसी एक्सपर्ट से या रिटेल शॉप से लिए तो वो बेटर है। अगर आपके एरिया में कोई शॉप नहीं है विद इन रेडियस ऑफ हंड्रेड या टू हंड्रेड या टू फिफ्टी, तो हम हमसे मंगा सकते हैं बात करने के बाद या हमारे वीडियोस देखने के बाद जो टेलीस्कोप आप डिसाइड करें वो हम भेज देंगे। आ, ये कुछ फेसेस ऑफ हैप्पी कस्टमर्स हैं हमारे जिनको हमने पास में telescopes दिए हैं। आगे चलें, टेलीस्कोप हमने ले लिया तो क्या स्काई में इमीडिएटली ऑब्जेक्ट्स हम ढूंढ लेंगे अगर हमने सेटअप कर लिया? टेलीस्कोप सेटअप आप मैनुअल पकड़ पढ़ के कर सकते हैं, वीडियोस देख के कर सकते हैं, लेकिन स्काई में आइज़ अडेप्ट करना एक अलग से प्रोसेस है। इसीलिए मैंने कहा था शुरू शुरू में आप नाइट स्काई स्टडी कीजिए, आइज़ अडेप्ट कीजिए, स्टार चार्ट पढ़िए। तो जब टेलीस्कोप आपने ले लिया तब भी आपको स्टार चार्ट चाहे मोबाइल ऐप्स इनकी ज़रूरत पड़ेगी, जो मैंने उनके नाम लिखे हैं। दूसरा, ऑब्जेक्ट्स ढूंढने के लिए इन सब की ज़रूरत पड़ेगी। कौन सा ऑब्जेक्ट कितने बजे निकलता है, इसका मतलब ये नहीं कि आज टेलीस्कोप लिया तो SATURN JUPITER आज रात को सात बजे निकलेगा। हो सकता है वो उस टाइम पे चार बजे सुबह निकलता हो तो आपको पाँच बजे सुबह सेट करना पड़ेगा, क्योंकि चार सारे प्लैनेट्स या सारे STARS जो हैं ईस्ट से राइज होते हैं और वेस्ट में सेट होते हैं, और साउथ या साउथ ईस्ट में काफ़ी बढ़िया पोजीशन बनती है। तो आपको देखना है, अगर आपकी गैलरी या बालकोनी में साउथ ईस्ट या साउथ एरिया है तो वो बेटर है, अगर नहीं है तो आपको छत पे आना पड़ेगा या लॉन पे जाना पड़ेगा। तीसरा मेंटेनेंस। सारे telescopes जो हैं अगर आप उनको केयर करेंगे तो पच्चीस तीस साल चलेंगे। अगर यूज़ नहीं कर रहे हैं उनकी डस्ट कैप्स और एसेसरीज संभाल के क्लोजेट में रखिए, बहुत गर्मी में या बरसातों में जब यूज़ नहीं होंगे अंदर रखिए, बाहर सड़क पे या एक हीटेड रूम में मत छोड़िए। तीसरा अपग्रेडिंग। आपने टेलीस्कोप ले लिया और आप उसमें कुछ पीसेस ऐड करना चाहते हैं तो अलग से बढ़िया क्वालिटी के आई पीस मिलते हैं, क्योंकि हर मैन्युफैक्चरर साथ में नहीं देता, आप अलग से ले सकते हैं। कुछ कैमरा अटैचमेंट्स ले सकते हैं जो पिक्चर फाइव में है, या आपने ग्रेजुएट करना है, एक बड़े टेलीस्कोप पे जाना है तो वो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। गो टू टेक्नोलॉजी वाले कंप्यूटराइज, या आपने स्टैंड चेंज करना है, हैवी ड्यूटी स्टैंड लेना है, आपके पास ऑलरेडी ऑप्टिकल ट्यूब या टेलीस्कोप ट्यूब है, या आपको पावर टैंक चाहिए अपने कंप्यूटराइज टेलीस्कोप को ऑपरेट करने के लिए, या जूम आई पीस चाहिए, या एक बेटर फाइंडर स्कोप चाहिए, ये सारी चीज़ें आप हमसे ले सकते हैं, हमारे पास आपको मिलती हैं। लास्ट में ये कुछ प्रीमियम ब्रांड्स हैं वर्ल्ड ओवर जो telescopes बनाते हैं, जो मैंने कल भी वीडियो में शेयर किया था। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घर पे रहिए और सोशल डिस्टेंसिंग ऑब्जर्व कीजिए, अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग कीजिए। जय हिंद।